IPL की शुरुआत के साथ ही प्रदेश भर में सट्टा कारोबार भी शुरू हो चुका है। एक बार फिर Jaipur कमिश्नरेट की क्राइम ब्रांच और श्यामनगर थाना पुलिस ने संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए करोड़ों रुपए का सट्टा पकड़ा है। पुलिस ने यह कार्रवाई श्यामनगर इलाका स्थित कीर्ति कॉलोनी में की, जहां पर चोरी छिपे दो मंजिला फ्लैट में सट्टे का कारोबार चल रहा था। मुखबिर की सूचना पर क्राइम ब्रांच और श्यामनगर थाना पुलिस ने मकान पर छापा मारा, जहां पर चार युवकों को सट्टा के आरोप में गिरफ्तार किया है। पुलिस ने मौके से दो दर्जन मोबाइल, दो एलईडी, दो लैपटॉप, सेट टॉप बॉक्स और सट्टा उपकरण बरामद किए हैं। साथ ही पुलिस ने करोड़ों रुपए के हिसाब किताब की डायरी भी बरामद की है। फिलहाल गिरफ्तार किए गए आरोपियों से पुलिस पूछताछ में जुटी है।
IPL की शुरुआत के साथ ही राजधानी Jaipur शहर के अंदर सट्टे का जो कारोबार है बड़े पैमाने पर फैल चुका है, मगर इसी के साथ Jaipur पुलिस की जो नज़र है वो इन सटोरियों के ऊपर है। एक बार फिर से श्यामनगर थाना पुलिस को और साथ में क्राइम ब्रांच की टीम ने संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए करोड़ों रुपए का जो सट्टा है वो यहाँ पर पकड़ा है। Jaipur शहर के श्यामनगर थाना इलाके में स्थित कीर्ति नगर के अंदर एक फ्लैट के अंदर ये सट्टा चल रहा था और यहाँ पर क्राइम ब्रांच की टीम ने साथ में श्यामनगर थाना पुलिस ने यहाँ पर एक साथ रेड डाली थी। वहाँ पर चार जो सटोरी थे वो रंगे हाथों क्रिकेट मैच जो टी ट्वेंटी का जो IPL का जो मैच है उस पर ये सट्टा लगाया जा रहा था। नाइट राइडर और सनराइजर हैदराबाद के बीच में ये सट्टा चल रहा था और इसी को लेकर के यहाँ पर पुलिस ने रेड मारी और वहाँ से चार आरोपियों को गिरफ्तार किया, जिसमें धीरज है, राजेश है और उनके साथ में दो अन्य जो साथी हैं वो भी हैं। इनसे करीब दो दर्जन से ज़्यादा मोबाइल है, एलईडी है, लैपटॉप है, कीबोर्ड है, अन्य सट्टा उपकरण और साथ में एक सट्टा उपकरण से जुड़ा हुआ पूरा जो बॉक्स है ये इनके पास से बरामद हुआ है। साथ में करोड़ों रुपए की जो हिसाब किताब की जो डायरी है वो भी इनसे बरामद हुई है। मेरे कैमरामैन जो सहयोगी हैं उनको दिखाना चाहूँगा वो तस्वीरें, ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं ये इन्हीं लोगों से बरामद हुई है। साथ में जो डायरी है, इस डायरी के अंदर जो हिसाब किताब लिखा होता है इनका, ये सारा जो हिसाब किताब है वो इनसे बरामद हुआ है। फिलहाल जो क्राइम ब्रांच की जो टीम है, साथ में श्यामनगर थाना पुलिस है, ये आकलन कर रही है कि कितना जो सट्टा है, लेकिन चारों आरोपी लंबे समय से सट्टे कारोबार से जुड़े हुए थे। फिलहाल इनसे पूछताछ की जा रही है, लेकिन इस कार्रवाई के बाद ये बात तो तय हो चुकी है कि सटोरिये चाहे कितने भी शातिर क्यों ना हो, पुलिस की नज़र से नहीं बच पाएंगे। और इसी को लेकर के यहाँ पर एक बड़ी सफलता यहाँ पर क्राइम ब्रांच की टीम को साथ में श्यामनगर थाना पुलिस को हाथ लगी है। कैमरा पर्सन यश माथुर के साथ Yadvinder Sharma, A1TV news Jaipur.
राजधानी Jaipur में Rajasthan क्रिकेट एसोसिएशन को।